हेलो स्टुडेंट्स स्वागत है आपका सरदार विल्लेब भाई पेटेल इंग्लिश मेडियम स्कूल यावल की अनलाइन क्लास में मैं हूँ आपकी इन्दी टीचर कामिनी बुंडे और आज हम पड़ेंगे कख्षा चोथी का 11 नंबर का लेशन हमारा केलेंडर सबसे पहले हम इस पार्ट को पड़ेंगे मा यह मोसम क्या होता है निलू की बात सुनकर उसकी मा का ध्यान टीवी की तरफ गया टीवी पर मोसम की सुचना दी जा रही थी निलू की जानने की इच्छा देखकर निलू की मा बोली निलू तुम्हें मालूम है एक वर्ष में बारह महिने होते हैं और उन बारह महिनों के 365 दिन होते हैं बारह महिनों के नाम है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रेल, मई, जून, जुलाई, अगस्ट, सिटमबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसमबर देखो निलू बोल रहा है अपनी मा को कि देखो मा यह मोसम क्या होता है अभी वो तीवे पर हमें विच्चर में दिख रहा है कि वो तीवे पर मोसम के बारे में देख रहा है तो मा को वो पुछता है कि मा मा कि मोसम क्या होता है तो निलू की मा उसको क्या बताती है निलू की मा उसकी बात सुनकर टीवी की तरफ देखती है और टीवी पर मोसम की सुचना दी जा रही थी और तभी निलू की जानने की इच्छा देखकर निलू की मा बताती है उसको कि ब पूरे एक वर्ष में कितने मेने होते हैं, 12 महिने होते हैं, और 12 महिनों के मिला कर कितने दिन होते हैं, तो 365 दिन होते हैं, याद रखो, हां, एक वर्ष में महिने कितने 12 हो, और 12 महिनों के दिन 365, तो फिर निलु की मा ने उसको 12 महिनों के नाम भी बताए कौन-कौन से देखो जनवरी फरवरी मार्च अप्रिल मई जून जुलाई अगस सितंबर अक्तुबर नवंबर और डिसेंबर ये 12 महिनों के नाम है ये भी आपको अच्छे से याद रखने है देखो फिर निलू बोला मा हर महिने में कितने दिन होते है तो उसकी मा बताते है उसको किसी महिने में 30 और किसी महिने में कितने दिन होते है 31 दिन होते है और फरवरी 28 दिन का होता है हर 34 साल की फरवरी में 29 दिन होते है याद रखना है आपको निलु बोला फिर मा यह कैसी जाने कि किस महिने में 30 और 31 दिन होते है निलु को और एक प्रश्न पड़ गया कि मा ने बताया कि किसी महिने में 30 और 31 तो उसके मन में आया कि मा से हम और पुछेंगे कि किस महते में फिर 30 दीन होते हैं और किस महते में 31 दीन होते दें देखो मा क्या बताते भी मा बोली इसके लिए एक बड़ा अच्छा तरीका है अपनी मुठी बांदो अब उसे उल्टी तरफ से देखो तुमयरे उल्टी मुठी पर जो हड़िया है वह 31 दिन और दो हड्डियों के बीच जो गड़ा है वह 30 दिन तुम इस तरह जनवरी से दिसंबर तक गिनो तुम्हें क्या मिला देखो माने इस चित्र में देखो माने अपनी मुठ्टी को बान लिया है और उसे उल्टी तरफ से देख रहे हैं अब उल्टी तरफ मुठ्टी पर जो हड्डियां हमें दिखाए देती है आपके हाथ पर भी आपको देखना है तो उन हड्डियों में 31 दिन दो हड्डियों के बीच जो गड़ा है वह 32 दिन का होता है और तुम इस तरह जनवरी से दिसंबर तक गिनना है आपको तो तुम्हें क्या मिला ये अच्छी तरह से आपको देखना है तो निलो बोला इस पर जनवरी 31, हरवरी 30, मार्च 31, अप्रेल 30, मई 31, जोन 30, जुलाई 31, फिर अगस्त भी 31, सितंबर 30, अक्तुबर 31, नवंबर 30 और आखिर में दिसंबर 31 दिन का पड़ रहा है ऐसा निलो ने मुठ्टे पर देख लिया, मतलब आपको समझ मैं या कि जनवरी मेना कितने दिन का 31, फिर फरवरी 30 का, मार्च 31 दिन का, ऐसे उसने अपने मुठ्टे पर देख लिया तो मा बोली शाबास, लेकिन फरवरी 30 की नहीं होती, फरवरी में कितने दिन होते हैं तो निलो बोला 28 दिन किस महिने में कितने दिन होते हैं इसे एक कविता से भी जान सकते हो सुनो और याद करो देखो यहाँ पर एक कविता दिये है अभी सी अब जू नव तीस के बाकी के एकतिस 28 की फरवरी सन चौथे उनतिस है समझ में देखो सितंबर सी अब जू नव यह मेंने कितने तीस के ओके और बाकी के सभी 31 और 28 की फरवरी सन चौथे साल में उनतिस दिन फरवरी के ओके इसे माने उसे एक कविता में गाकर दिखाया नेक्स्ट पेज सी मतलब क्या सितंबर अप यानि अप्रेल जू यानि जून नव यानि नवंबर तीस दिन के होते है और बाकी के मतलब जनवरी मार्च मई जुलाइ अगस्ट 31 दिन के होते है और तीस साल तक सारी तीन साल तक फरवरी 28 दिन की होती है और च्छौते साल में 39 दिन की हो जाती है है आपको भी समझ में तो इस पर निलू क्या बोलता है कि च्छौते साल में यह हो 29 की होती होगी यह कहसे जाने तो मा क्या बोली तुम्हारे टीचर ने टेबल सिखाए है आपको भी सिखाया है कि नहीं विशने टेबल तो चार का टेबल बोलो तो उसी साल में फरवरी 29 की होगी जैसे 2004 में, 2008 में, 2012 में, 2016 में इसी तरह आगे तुम बताओ तो निलु बला मैं समझ गया इसके बाद 2020, 2024, 2028, 2032, 2036 में फरवरी 29 की होगी देखो फिर इस पर मां बोलती है अरे बस बस अब तुम्हें यह भी जान लेना चाहिए कि एक वर्ष में तीन मोसम होते है, तो को याद रखो, एक वर्ष में तीन मोसम होते है कुण-कुण से होते है वो? सर्दी, गर्मी और बरसात और हमारे हिंदी कैलेंडर में लिखे मैनों के नाम और छहरुत्वे में तुम्हें बान में बताऊंगे अहले इतना याद करो देखो माने उसे कैलेंडर के बारे में इस लेशन में बताया है अई समझ मैं आपको भी ओकी तेंक यू देश्टुडेंट्स प्लीज लाइक और सब्सक्राइब आवर चानल